नमस्कार दोस्तों तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे Indian history यानी भारतीय इतिहास में हुए युद्धों के बारे में। दोस्तों कौन सा युद्ध किस सन में हुआ, किस किस के बीच हुआ, कौन जीता कौन हारा, ये इस वीडियो में हम जानेंगे। बस वही युद्ध इस वीडियो में मैंने आपके लिए पुट किए हैं जो कि आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी खास हैं और कई बार दोस्तों परीक्षाओं में रिपीट हो गए हैं। तो ऐसे ही युद्ध आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। इससे ज़्यादा दोस्तों आपको कुछ नहीं मिलेगा। बेकार की रबूत खबूत दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपके लिए नहीं भरी है। वही प्रश्न रखे गए हैं जो कि कई बार रिपीट हुए हैं और दोस्तों उनके रिपीट होने के चांस अधिक से अधिक हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को जितना हो सकता है अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिएगा ताकि हर किसी तक ये वीडियो जो है पहुंच जाए, क्योंकि दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी Important है। तो चलिए दोस्तों शुरू कर लेते हैं वीडियो में। जो युद्ध आपको दिए गए हैं चर्चा कर लेते हैं एक कर एक एक करके उन सभी पर। तो पहला युद्ध जो है दोस्तों वो जान लीजिए 326 ईस्वी में हुआ था दोस्तों ये। और दोस्तों ये कौन सा था? ये था दोस्तों हाइडेस्पीज का युद्ध। हाइडेस्पीज का युद्ध आपसे प्रश्न पूछा जाएगा, हाइडेस्पीज का युद्ध कब हुआ? तो ये हुआ था दोस्तों 326 ईस्वी में। किस किस के बीच हुआ? तो सिकंदर और पंजाब के राजा पोरस के बीच हुआ, जिसमें क्या हुआ था? जिसमें सिकंदर की विजय हुई थी। कब, किसकी विजय हुई थी? सिकंदर की विजय हुई थी। तो आपने जान लिया होगा 326 ईस्वी में जो लड़ा गया था वो हाइडेस्पीज का युद्ध था, सिकंदर और पंजाब के राजा पोरस के बीच हुआ। और दोस्तों इसमें जो है सिकंदर विजयी हुआ और पंजाब के राजा पोरस की पराजय हुई। तो आपसे यहाँ से तीन से चार प्रश्न बन जाएंगे और एक ही क्वेश्चन लिखा हुआ है, बस यहाँ से तीन से चार प्रश्न आप बना सकते हो। अगला प्रश्न, दूसरा युद्ध है दोस्तों कलिंग की लड़ाई। ये कब लड़ी गई थी? तीन दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। कब? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में ये लड़ाई लड़ी गई थी कलिंग की। किस किस के बीच लड़ी गई थी? सम्राट अशोक ने दोस्तों कलिंग पर आक्रमण किया। युद्ध के रक्तपात को देखकर उसने युद्ध न करने की कसम खाई थी इस युद्ध में। तो आपसे पूछा जाएगा कलिंग का युद्ध कब लड़ा गया? तो ये लड़ा गया दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में। अगला, सिंध की लड़ाई कब लड़ी गई? सिंध की लड़ाई लड़ी गई थी 712 ईस्वी में। किस किस के बीच? मोहम्मद कासिम ने अरबों की सत्ता स्थापित की। तो किसकी अरबों की सत्ता जो है स्थापित की थी? मोहम्मद कासिम ने। और ये जो समय था दोस्तों वो था 712 ईस्वी, यानी 712 ईस्वी में क्या हुआ था? सिंध की लड़ाई लड़ी गई थी। तो आपसे पूछा जाएगा सिंध की लड़ाई कब लड़ी गई? तो 712 ईस्वी में। अगला, तराइन का प्रथम युद्ध ये कब लड़ा गया था? तराइन का प्रथम युद्ध लड़ा गया था समय ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में लड़ा गया था। किस किस के बीच? मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच लड़ा गया था, जिसमें क्या हुआ? पृथ्वीराज चौहान की विजयी हुई। क्या हुआ? पृथ्वीराज चौहान की विजयी हुई और मोहम्मद गौरी दोस्तों इसमें हार गया। अगला युद्ध लड़ा गया था तराइन का दूसरा युद्ध यानी द्वितीय युद्ध, तो ये लड़ा गया था ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में। किस किस के बीच? मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच दोबारा से युद्ध हुआ था, जिसमें मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को बंदी बना लिया था। ठीक है दोस्तों, तो अगला आपसे पूछा जाएगा तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ? ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में। किस किस के बीच हुआ? मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच। कौन हारा? तो इसमें दोस्तों हार गया था पृथ्वीराज चौहान। कौन जीता? मोहम्मद गौरी। अगला, चंदावर का युद्ध। चंदावर का युद्ध किस किस के बीच लड़ा गया, कब हुआ? तो ये लड़ा गया था दोस्तों चंदावर का युद्ध, समय था ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी और ये लड़ा गया था मोहम्मद गौरी ने कन्नौज के राजा जयचंद को दोस्तों इसमें हरा दिया था। यानी किस किस के बीच लड़ा गया था? मोहम्मद गौरी और कन्नौज के राजा जयचंद के बीच। और इसमें क्या हुआ था? जयचंद की बुरी तरह से पराजय हो गई थी। अगला प्रश्न, पानीपत का प्रथम युद्ध, ये बहुत बार पूछा हुआ प्रश्न है। तो पानीपत का प्रथम युद्ध कब लड़ा गया? 1526 ईस्वी में। किस किस के बीच लड़ा गया? मुगल शासक बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच ये लड़ा गया था। अगला, खानवा का युद्ध। खानवा का युद्ध दोस्तों 1527 ईस्वी में लड़ा गया था। किस किस के बीच? बाबर ने राणा सांगा को इसमें पराजित कर दिया था, यानी बाबर और राणा सांगा के बीच लड़ा गया था। तो इसमें पराजय किसकी हुई थी? राणा सांगा की, और विजयी बाबर हुआ था। तो अगला युद्ध दोस्तों घाघरा का युद्ध, ये हुआ था पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में। किस किस के बीच? बाबर और महमूद लोदी के बीच हुआ था दोस्तों। क्या हुआ था? बाबर ने महमूद लोदी के नेतृत्व में अफगानों को हराया। ठीक है, अगला प्रश्न, चौसा का युद्ध। चौसा का युद्ध कब लड़ा गया था? समय था पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी और किस किस के बीच? शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच हुआ क्या था? शेरशाह सूरी ने हुमायूं को हरा दिया इसमें। अगला युद्ध कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध, समय 1540 ईस्वी। तो आपसे पूछा जाएगा कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध किस सन में हुआ? तो 1540 ईस्वी में हुआ। किस किस के बीच हुआ? तो किस किस के बीच हुआ? शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच हुआ क्या? एक बार फिर से शेरशाह सूरी ने हुमायूं को हराया, वह भारत छोड़ने पर मजबूर कर दिया।
अगला प्रश्न, अगला युद्ध पानीपत का द्वितीय युद्ध दोस्तों, इसका जो समय था वो था दोस्तों 1526 ईस्वी में हुआ था। किस किस के बीच? अकबर और हेमू के बीच। ये युद्ध जो है बहुत Important है। तो पानीपत का द्वितीय युद्ध किस सन में हुआ? पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। किस किस के बीच? अकबर और हेमू के बीच हुआ था दोस्तों, ठीक है। अगला तालीकोटा का युद्ध, तालीकोटा का युद्ध कब हुआ था? पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ। किस किस के बीच हुआ दोस्तों? ये इसमें डिक्लेयर नहीं किया गया है। तालीकोटा के युद्ध में इस युद्ध से विजयनगर साम्राज्य का दोस्तों अंत हो गया था, इतना आप याद रख लीजिए बस। अगला प्रश्न, हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया? ये लड़ा गया था पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। किस किस के बीच? अकबर और राणा प्रताप के बीच। इसमें दोस्तों राणा प्रताप की हार हुई थी। प्लासी का युद्ध दोस्तों ये कब लड़ा गया था? सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। किस किस के बीच? अंग्रेज और यानी अंग्रेज और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के बीच हुआ था, जिसमें अंग्रेजों की विजय हुई और भारत में अंग्रेजी शासन की नींव पड़ी। तो यहाँ से कई प्रश्न उठकर बनेंगे कि सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी के बाद ही अंग्रेजों की शासन की भारत में नींव पड़ी थी। वाणीवास का युद्ध ये कब लड़ा गया था? 1760 ईस्वी में। किस किस के बीच? अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच लड़ा गया, जिसमें फ्रांसीसियों की हार हुई और अंग्रेज विजयी हो गए। अगला प्रश्न, पानीपत का तृतीय युद्ध किस किस के बीच लड़ा गया, किस सन में? तो ये लड़ा गया था सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच लड़ा गया, जिसमें फ्रांसीसियों की दोस्तों हार हो गई थी। अगला, बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में लड़ा गया, किस किस के बीच? अंग्रेज और सिराजुद्दौला के बीच लड़ा गया। मीर कासिम एवं शाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेना के बीच, जिसमें अंग्रेजों की विजय हो गई थी। ठीक है, तो जो बक्सर का युद्ध था ये सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ, अंग्रेजों ने बाजी इसमें मार ली थी। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध ये कब लड़ा गया? सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर तक चला था। किस किस के बीच? हैदर अली और अंग्रेजों के बीच लड़ा गया था, जिसमें अंग्रेजों की हार हुई और हैदर अली ने बाजी मार ली। अगला द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध समय सत्रह सौ अस्सी से चौरासी तक चला। किस किस के बीच? हैदर अली और अंग्रेजों के बीच, जो अनिर्णित छूटा। इसमें किसी की ना तो विजय हुई और ना ही हारा कोई। अगला युद्ध तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध ये लड़ा गया सत्रह सौ नब्बे ईस्वी में। किस किस के बीच? टीपू सुल्तान और अंग्रेजों के बीच। और ये जो लड़ाई है दोस्तों संधि के द्वारा समाप्त हो गई थी, किसी का कोई हारना और जीतना इसमें तय नहीं हो पाया था। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध ये लड़ा गया सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में। किस किस के बीच? टीपू सुल्तान और अंग्रेजों के बीच। टीपू की हार हुई और मैसूर शक्ति का पतन हो गया इसमें। अगला चिलियान वाला युद्ध, चिलियान वाला युद्ध दोस्तों ये लड़ा गया था अठारह सौ अठारह सौ उनचास ईस्वी में। किस किस के बीच? ईस्ट इंडिया कंपनी और सिखों के बीच हुआ, जिसने सिखों की दोस्तों हार हो गई थी। चिलियान वाला युद्ध था ये, सन था अठारह सौ उनचास। और हारा कौन इसमें दोस्तों? सिख हार गए थे ईस्ट इंडिया कंपनी से। अगला, भारत चीन सीमा युद्ध, ये लड़ा गया था उन्नीस सौ बासठ में। किस किस के बीच? चीनी सेना द्वारा भारत के सीमा क्षेत्रों पर आक्रमण, कुछ दिन तक युद्ध होने के बाद एक पक्षीय युद्ध विराम की घोषणा की गई थी दोस्तों। भारत को अपनी सीमा के कुछ हिस्से को छोड़ना पड़ गया था। तो भारत और चीन का युद्ध कब हुआ था? ये हुआ था उन्नीस सौ बासठ में। अगला प्रश्न, भारत पाक युद्ध दोस्तों ये लड़ा गया था, इंडो पाक युद्ध भी बोला जाता है इसे। तो ये उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में लड़ा गया था। किस किस के बीच? भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध, जिसमें दोस्तों पाकिस्तान की हार हुई। भारत पाकिस्तान के बीच शिमला समझौते पर हस्ताक्षर हुआ। तो ये भी प्रश्न पूछा जाता है, शिमला समझौता कब हुआ? तो उन्नीस सौ पैंसठ में। अगला प्रश्न, भारत पाक दूसरा युद्ध लड़ा गया था दोस्तों उन्नीस सौ इकहत्तर में। किस किस के बीच दोस्तों? भारत और पाकिस्तान के बीच, जिसमें पाकिस्तान की हार हुई। फलस्वरूप बांग्लादेश एक स्वतंत्र देश बना इसके बाद में। अगला, कारगिल युद्ध, ये लड़ा गया था उन्नीस सौ निन्यानवे में। किसके बीच? जम्मू एवं कश्मीर के दास द्वारा कारगिल क्षेत्र में पाकिस्तानी घुसपैठियों को लेकर युद्ध में पुनः पाकिस्तान को हार का सामना करना पड़ा और भारतीय दोस्तों इसमें बाजी मार ले गए थे। दोस्तों ये किस किस के बीच हुआ था? जम्मू एवं कश्मीर के द्वारा कारगिल क्षेत्रों में पाकिस्तान घुसपैठियों को लेकर हुए युद्ध में पुनः पाकिस्तान को एक बार फिर से हार का सामना करना पड़ा था। तो दोस्तों ये भारत और पाकिस्तान के मध्य ही लड़ा गया था। तो ये थे आपके लिए उपयोगी सभी युद्ध।